चलिए आप लोग बोले तो ई रिक्शा चलवा दिए, पूरा एकदम बैनर उनर लगा हुआ है ना। <laughs> चलिए क्लास स्टार्ट करिए। ठीक है। हैं? हाँ, चाय पिएगा आराम से उसको। आज पहला दिन है, घुमाने दीजिए थोड़ा सा, बहुत दिन से प्रचार बंद था। हम्म हम्म तकरीबन लॉकडाउन के बाद जो है प्रचार करवाए ही कहाँ, न फरवरी हुआ, न मार्च हुआ, न अप्रैल हुआ, तीनों महीना में नहीं करवाए। लॉकडाउन के बाद आदमी हिम्मत कहाँ बचा। लेकिन चलिए फिर एक बार हिम्मत कर दिए हैं, अब की बार आर नहीं तो पार होगा। देखिए sine inverse root three by two, अगर ऐसा सवाल एग्जामिनेशन के अंदर है sine inverse root three by two, तो आपको क्या करना है, साइन में ही ढूंढना है ये कितने डिग्री का मान है। साइन साठ डिग्री का मान है, तो sine inverse sine theta, sine से साइन कट जाएगा, आंसर आएगा पाई बाय थ्री। देखिए ये कॉस में कितने डिग्री का मान, कॉस साठ डिग्री का मान, कॉस से कॉस कट जाएगा, आंसर आएगा पाई बाय थ्री। ये साइन में कितने डिग्री का मान, तो साइन में ये तीस डिग्री का मान, साइन से साइन कट जाएगा, आंसर पाई बाय सिक्स। ठीक है, टेन, देखिए टेन में वन बाय रूट थ्री कितने डिग्री का मान, टेन तीस डिग्री का मान, टेन से टेन कट जाएगा, answer pi by six. Cosec में ये कितने डिग्री का मान, तो कॉसेक, हाँ कॉसेक तीस डिग्री का मान, तो बोलिए कॉसेक से कॉसेक कट गया, ध्यान दीजिएगा, कॉसेक से कॉसेक कट गया, आंसर होगा पाई बाई सिक्स। ठीक है, बोलिए ओके है।
साइन इनवर्स साइन थीटा बराबर थीटा होता है, उसी तरह से टेन इनवर्स टेन थीटा बराबर थीटा ही होता है, ठीक है। अपने टेलीग्राम चैनल पर दिया हुआ है इनवर्स ट्रिग्नोमेट्री का कुछ फंक्शन, वहां से फंक्शन वाला पीडीएफ निकाल करके एक बार देख डालिएगा। चलिए, हुआ ना, हुआ जी, ठीक। अब इसको देखिए, ये टेन इनवर्स टेन में कितने डिग्री का मान, पाई बाय फोर डिग्री का मान, तो टेन इनवर्स टेन पैंतालीस बराबर क्या होगा, पैंतालीस, ठीक है। ये बताइए सेक इनवर्स सेक में कितने डिग्री का मान, ये होगा सेक में तीस डिग्री का मान। सेक इनवर्स सेक थीटा क्या बन जाएगा, थीटा। ओके, तो इस तरीके से हम लोग क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं, इस तरीके से हम लोग क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। प्रचार गाड़ी को देखे तो कैसा लगा मार्केट में, बहुत बढ़िया लगा हैं? नहीं तो हाँ हाँ रिकॉर्डिंग किया हुआ है यार। कहाँ हम साठ हम पैंतालीस दिए हैं, तो लगता है देखबे गलत कर लिया। एक हम कहाँ से पैंतालीस, एक हम साठ कहाँ दिए हैं, पैंतालीस दिए होंगे, साठ दिए हैं। थोड़ा सा मिला लीजिएगा जी, थोड़ा सा मिलाइएगा तो देखिए तो इसमें गड़बड़ लिख दिए क्या, एक राम देखिए तो। अरे कॉसेक, ये कॉसेक में कितने डिग्री का मान है, पैंतालीस डिग्री का मान पाई बाय फोर। तो सुनिए, कॉसेक पैंतालीस कॉसेक थीटा, तो कॉसेक इनवर्स कॉसेक पैंतालीस हो जाएगा कितना, पैंतालीस। अब देखिए यहाँ पे कुछ बात लिखता हूँ, कंसेप्ट को अच्छे से देखिएगा। Sine inverse sine theta, cos inverse cos theta, tan inverse tan theta, sec inverse sec theta.
Cosec inverse cosec theta और कॉट इनवर्स कॉट थीटा, सब का मीनिंग थीटा ही होता है, इस सब का मीनिंग थीटा होता है। बशर्ते ये भी बात याद रखिए, जरूरी नहीं कि ये इनवर्स बाहर हो, इनवर्स अंदर भी हो सकता है। जैसे sine, sine inverse x, cos, cos inverse x, tan, tan inverse x, cot, cot inverse x, sec, sec inverse x, cosec, cosec inverse x, ठीक है। इस सब का मान भी एक्स ही होता है, ये सब एक्स ही होता है, ये अच्छी तरह से ध्यान रखिएगा। चाहे इनवर्स वाला टर्म अंदर हो या इनवर्स वाला टर्म बाहर हो, कोई दिक्कत नहीं है। बताइए तो सात सौ इकसठ लिखता है नंबर, हम तो गड़बड़ाइए जाएंगे ऐसे में। हैं पचास क्वेश्चन कम से कम कल वाला पचास गिनिएगा ना जी, तो पचास गिनिएगा तो आठ सौ पार पहले से हो चुका है, बेइज्जत करने वाला काम हो जाएगा ऐसे में। हटा दें। अब इसके बाद इस सीट के बाद एक एक चैप्टर ही बचा है बस। आए ध्यान दीजिए ना, आइए समझिए। आज कितने तारीख है? चार तारीख ना, कल हो जाएगा। इसलिए तो मैडम का क्लास रोक दिए हैं, मैडम का क्लास सोमवार से होगा। आप लोग के बैच को पूरा करने के लिए काफ़ी कुछ हम नुकसान उठा लिए हैं। देखिए ध्यान दीजिए, साइन इनवर्स माइनस थीटा, देखिएगा sine inverse minus theta, tan inverse minus theta और कॉसेक इनवर्स माइनस थीटा, ये जो है ये बनेगा minus sine inverse theta minus tan inverse theta, अब माइनस में कॉसेक इनवर्स थीटा।
ये तीन गो अलग याद रख लीजिएगा और तीन गो अलग। कौन cos inverse minus theta, tan inverse minus theta, sorry tan हो चुका है, कॉट इनवर्स माइनस थीटा और सेक इनवर्स माइनस थीटा। तो याद रखिएगा इसका जो रिजल्ट बनता है वो pi minus cos inverse theta, pi minus cot inverse theta और पाई माइनस सेक इनवर्स थीटा। हो गया क्या? अब इस पे बनेगा ये सब सवाल, यही सब सवाल आपके एग्जाम में आया है, ठीक है। हटा दें, ठीक। पहले तो इसको बना लीजिए जिसमें ज़्यादा टेंशन नहीं है। पहले तो इसको बना लीजिए साइन टेन और कॉसेक को, फिर उसमें हाथ लगाएंगे। ये हो जाएगा एक number, sine inverse minus theta, ये बन जाएगा माइनस साइन इनवर्स थीटा। अब आपको दिमाग लगाना है, साइन में कितने डिग्री का मान one by root two, sine forty five degree का मान, sine inverse sine theta, sine से साइन कट गया, बच गया क्या, थीटा। दूसरा सॉरी तीसरा है टेन इनवर्स माइनस थीटा, ये हो जाएगा minus tan inverse root three. अब बताइए टेन में कितने डिग्री का मान है ये, तो टेन में रूट थ्री कितने डिग्री का मान, तो टेन में रूट थ्री हो जाएगा साठ डिग्री का मान। तो टेन इनवर्स टेन थीटा बराबर क्या होगा, थीटा हो जाएगा। तीसरा सॉरी पांचवा है कॉसेक इनवर्स माइनस थीटा, तो minus cosec inverse theta minus cosec inverse, ये जो अपना रूट टू है इस रूट टू को क्या लिख सकेंगे, ये रूट टू है cosec forty five minus cosec inverse cosec forty five, तो क्या बनेगा फोर्टी फाइव।
हो गया, हटा दें, ठीक। अब अब दोस्त आइए उस पे आइए, उस तीनों पे आइए, इसको बोलिए हटाने के लिए। देखिए ध्यान दीजिए, इसको समझिए। अच्छा, ये जो ज्योमेट्री है, इसके बाद अगर मैं ये बोलूं कि ये एप्लीकेशन पे सॉल्व किया हुआ है दो क्लास में, तो आप देख सकेंगे फास्टेस्ट में एकदम सॉल्व किया हुआ है यही चीज, बस पांचों क्वेश्चन सॉल्व नहीं किया हुआ है, वो हम क्लास में सॉल्व कर देंगे। आ वो दोनों वीडियो आप देख लीजिएगा। एनी प्रॉब्लम? हाँ, सेम क्वेश्चन है, पूरा सेम क्वेश्चन, ठीक है ना। अरे तो गुस्सा रहा है <laughs> गुस्साना नहीं है, जितना हो सकेगा हम बेस्ट से बेस्ट आपको देना चाह रहे हैं। अरे तो आपको लगता है हम 120 क्वेश्चन ज्योमेट्री उठाते? हम नहीं उठाते। आइए इसको देखिए, क्यों झंझट लेंगे अपना मन से, लेकिन हम चाहते हैं कि बच्चा को बेस्ट मिले, कोई हमसे हमारे यहाँ से ठगा के ना जाए, जाए तो हाँ। ये रूट थ्री बाई टू। अब ये देखो दोस्त, अब कॉस माइनस थीटा में हम अभी आपको बताए थे pi minus cos inverse theta, यही ना, तो पाई माइनस कॉस इनवर्स में कॉस कितने डिग्री का मान, तो ये हो गया कॉस तीस डिग्री का मान पाई बाय सिक्स। तो देखिए कॉस से कॉस गया पाई बाय सिक्स, ये बन जाएगा फाइव पाई बाय सिक्स, हो गया। दुइयो क्लास में है सर, अठहत्तर क्लास नहीं है, दो क्लास में सॉल्व है। हाँ <laughs> अच्छी बात यह है कि उसमें कंसेप्ट भी डिस्कस है, ठीक है, तो आप ही को फायदा हो जाएगा। आए बस वही दो तीन तीन घंटा का दो वीडियो होगा, उड़ा दीजिएगा डबल स्पीड में। आइए नेक्स्ट, और था ना सर। अब आप बताइए सर ये क्वेश्चन क्या है, सेक इनवर्स माइनस टू, तो यहाँ देखिए सेक इनवर्स ये है माइनस टू, इसको क्या बोलेंगे, पाई माइनस, हाँ सेक इनवर्स दो, तो पाई माइनस इस सेक में कितने डिग्री का मान, सेक साठ डिग्री का मान, सेक साठ ही दो होता है, तो ये हो जाएगा क्या, सेक इनवर्स इस सेक साठ डिग्री का मान होता है, सेक साठ डिग्री का, तो सेक से सेक कट जाएगा, बचेगा पाई बाय थ्री, आंसर होगा टू पाई बाय थ्री। उड़ाते चलिए, आंसर हो जाएगा टू पाई बाय थ्री। हो गया होगा है सर, हो गया ना, ठीक बढ़िए। आप जरा सा इस क्वेश्चन पे आइए, cot inverse minus one by root three, तो बन जाएगा pi minus cot inverse one by root three. मैं चाहूंगा पाई में कितने डिग्री का मान, कॉट में कितने डिग्री का मान वन बाय रूट थ्री, तो कॉट साठ डिग्री का मान one by root three. Pi minus cot inverse cot theta क्या होगा, थीटा, तो ये बन जाएगा टू पाई बाई थ्री। यही इस क्वेश्चन का आंसर है, टू पाई बाई थ्री, यही इस क्वेश्चन का आंसर है। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलिए, यहां तक आ चुके हैं और यहां से हम लोग आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़े, ठीक। अब ये देखिए सर, इस क्वेश्चन को ध्यान से देखिए, ये क्या है। पहले तो मैं आपसे ये कहना चाहता हूं, ये है कॉस, इसको आप मेरे दोस्त अलग सॉल्व कर लीजिए, उसको उठा के अलग कर लीजिए। कॉस इनवर्स माइनस में रूट थ्री बाई टू है, तो cos inverse minus theta, pi minus cos inverse ये रूट थ्री बाई टू। बोलिए पाई माइनस ये कॉस इनवर्स, कॉस में कितने डिग्री का मान, पाई बाय सिक्स, तीस डिग्री का मान, तो पाई माइनस ये पाई बाय सिक्स तो हो जाएगा फाइव पाई बाई सिक्स, तो ये अपना हो गया फाइव पाई बाई सिक्स और प्लस पाई बाई सिक्स, क्या बनेगा? सिक्स पाई बाय सिक्स यानी कि पाई, और कॉस 180 डिग्री का मान माइनस वन। पूछिए कैसे? ये कॉस, क्या इसको 180 डिग्री को 180 प्लस जीरो बोल सकते हैं? तो कॉस 180 प्लस थीटा होता है minus cos theta, minus cos zero degree का मान वन होता है। कुछ बुझाया कि नहीं? लगता है नहीं बुझाया। अच्छा ठीक है, कल आइएगा सवेरे ना, तो उसमें कुछ करेक्शन होगा तो करवा करके, हाँ तुरंत फिर उसका कॉपी निकलेगा ना, लड़का को देंगे। अच्छा ठीक ठीक ठीक। हम्म, चलिए साहब बढ़िए। ठीक है, आप जरा सा आप इस क्वेश्चन को देखिए, मैं समझता हूं ये आप खुद बना सकते हैं, नहीं बना सकते हैं? इसको उठा के अलग सॉल्व कर लीजिएगा, एंगल वहां चिपका दीजिएगा ना, उसको सॉल्व कर पाइएगा। आ, मुँहे सॉल्व करिए ना तो हो जाएगा minus minus plus cos, sine में 60 डिग्री का मान है तो पाई बाई थ्री हो जाएगा, तो सीधा बन जाएगा साइन ई पाई बाई टू और प्लस पाई बाई थ्री, तो ये हो जाएगा साइन, ये हो जाएगा कितना फाइव पाई बाई सिक्स। इसको हम क्या लिखेंगे, pi minus pi by six, और साइन एक सौ अस्सी माइनस थीटा साइन थीटा, जो आंसर बनेगा रूट थ्री बाई टू। क्या नेक्स्ट बढ़िए, अगले सवाल की ओर चलें, चलें क्या? ठीक है सर, हम कैसे लिख दिए इसके बदला, हम कैसे लिख दिए इसके बदले, ये समझ में आया ना? कोशिश करिएगा बनाने की। चलिए अगले सवाल की ओर। हाँ अब मजेदार बात है, बोलिए, इंडिविजुअल तो सॉल्व कर ही सकते हैं। कॉस में कितने डिग्री का मान, 60 डिग्री का मान, प्लस टू साइन इनवर्स, ये साइन में कितने डिग्री का मान, तो आप कहेंगे सर ये हो जाएगा साइन में, हाँ साइन पाई बाय सिक्स का मान हो जाएगा, तो ये हो जाएगा यहाँ से पाई बाय थ्री और यहाँ से हो जाएगा टू इंटू ये पाई बाई सिक्स, कितना बन जाएगा टू पाई बाई थ्री। चलिए काम कीजिए, हो गया ना। चलिए धन्यवाद। आइए, हाँ कॉस है ही, ये कॉस है, काम है कॉस, हाँ तो ये माइनस है अंदर में, माइनस रहेगा तब ना, प्लस है। ओके हाँ बोलिए क्या बोलते हैं इसको, बोलिए। ये टेन इनवर्स टेन में कितने डिग्री का मान, 45। और ये देखिए सबसे पहले कॉस इनवर्स माइनस थीटा, तो हो जाएगा pi minus cos inverse theta, sine inverse minus theta तो माइनस साइन इनवर्स थीटा। अब ध्यान दीजिए टेन इनवर्स टेन थीटा बनेगा पाई बाई फोर प्लस ये पाई माइनस ये हो जाएगा पाई बाई थ्री का मान, सीधे पाई बाई थ्री आ जाएगा, माइनस ये हो जाएगा पाई बाई सिक्स, तो पाई बाई सिक्स हो जाएगा। आप सॉल्व करिए, एलसीएम लीजिएगा बारह होगा, यहाँ हो जाएगा थ्री पाई, और प्लस चार तिया बारह तो थ्री पाई और माइनस तीन चौके बारह तो फोर पाई और छः दूनी बारह तो टू पाई है। ऐसे कुछ होने वाला है क्या? देखिए तो, देखिए ना, एक जगह कहीं गड़बड़ हो रहा है। बारह ना, तो बोलिए बारह तीन पंद्रह, पंद्रह में छह गया, नौ पाई बाई बारह, अब बोले तो थ्री पाई बाई फोर। जहां तक हो सकेगा सर, जहां तक हो सकता है, जितनी पॉसिबिलिटी बन सकती है, मेरे से जो संभव हो सकेगा हम उतना अवश्य करेंगे। चलिए हो गया। क्या देख रहे हैं? मोबाइलिया में कुछ देख रहे हैं? क्या देखा मोबाइलिया में? बोलिए नहीं रहा है। गंदा वाला वीडियो देखा? ध्यान दो। हाँ देखो, देखने दीजिए, भरदम देखने दीजिए, कोई दिक्कत नहीं, जमाना उसी पे चल ही रहा है आजकल। <laughs> आइए समझिए, अरे ये टेन इनवर्स रूट थ्री, अब बोलिए sir sec inverse minus theta, तो pi minus sec inverse theta. अब यहां से देखिए टेन इनवर्स टेन में कितने डिग्री का मान, पाई बाई थ्री, और ये pi minus sec inverse sec में कितने डिग्री का मान, हाँ pi by three, very good. अब अगर हम इसको ध्यान से देखें तो ये टेन इनवर्स टेन थीटा ही क्या बन जाएगा, थीटा, और ये पाई और minus sec inverse sec theta ये भी क्या बनेगा, थीटा। तो ये pi by three minus pi आप प्लस पाई बाई थ्री, यही ना सर, तो हो जाएगा टू पाई बाई थ्री। सीधा एलसीएम लीजिए, पाई माइनस थ्री पाई आप प्लस पाई, आंसर आएगा माइनस पाई बाई थ्री। दिमाग लगाइए, cos inverse minus sec inverse minus और कॉट इनवर्स माइनस में क्या होगा, पाई माइनस, और साइन टेन और कॉसेक में क्या होगा, सिर्फ माइनस। आगे बढ़िए, आए कुछ भी कीजिएगा आंसर यही आएगा। चलिए बोलिए, रेडी? ठीक, बढ़ा दें? ओके, आप देखो जी, बनाइएगा अपने से, कहाँ कुछ दिक्कत है। Sine inverse sine theta theta, cos inverse, हाँ tan inverse tan theta theta, cos inverse cos theta theta, ये कोई बात हुआ? Tan inverse tan theta theta, ये बताना पड़ेगा नहीं, हटाइए। अब सुनिए यहाँ, sine inverse x plus cos inverse x बराबर pi by two, tan inverse x और प्लस कॉट इनवर्स एक्स बराबर pi by two, sec inverse x cosec inverse x बराबर पाई बाई टू। अब ध्यान दीजिए, ये हो गया कॉट टेन इनवर्स एक्स और कॉट इनवर्स एक्स क्या बन जाएगा पाई बाई टू। और कॉट 90 डिग्री का मान, अरे कॉट 90 डिग्री का मान टेन नाइन्टी अनडिफाइन तो कॉट 90 जीरो हो गया आंसर। चलिए अगले सवाल की ओर बढ़िए। पूरे मेंसुरेशन के अंदर पंद्रह सोलह चैप्टर है, पच पच क्वेश्चन लेंगे तो अस्सी क्वेश्चन होगा, लास्ट में अस्सी क्वेश्चन उसका लेंगे। Sine sec inverse x cosec inverse x pi by two, और साइन पाई बाई टू का मान वन बाई। आगे बढ़े, ठीक, इसको देखिए वही बात होगा, cosec inverse cosec sine inverse plus cos inverse x, तो sine inverse x plus cos inverse x बराबर नब्बे, और कॉसेक नब्बे क्या वन। बढ़ते रहिए।
जाइएगा पीछे एग्जाम में क्वेश्चन आया था सर, जिसको आता है उसके लिए तो बल्ले बल्ले है, और जिसको नहीं सब पता है तो हाँ आ? अच्छा ये सब एनटीपीसी में नहीं पूछता है। हाँ उसे पहले पहले भी आता था सर, आप ध्यान नहीं दिए हैं, 2018 में भी आया है। आप प्रीवियस क्वेश्चन देखिए, ग्रुप डी में आया है। कोई बात नहीं, आइए, हाँ ध्यान दीजिए सर, इस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व किया जाए, क्या किया जाए। मैं आपको एक छोटी बात बताता हूं, कहिए क्या आपको सर, ए आपको सर इतना बराबर पूछा क्या होगा। मैं बस ये कहता हूं कि आप इसे ए मान लीजिए और आप इसे बी मान लीजिए, तब तो मतलब है कि आपसे क्वेश्चन पूछा है कॉस ए प्लस बी का मान। जब वो दोनों को ए बी कह दिए हैं तो कॉस ए प्लस बी का मान पूछा है। और कॉस ए प्लस बी का फॉर्मूला होता है cos A into cos B minus sine A into sine B. अब जब तक इसका मान नहीं रखेंगे तब तक आंसर आएगा नहीं आएगा? प्लीज गप मत करिए। देखिए इधर साइन इनवर्स तीन बटे पांच, इसको हम ए कहे हैं, तो साइन अगर उस पार चला जाएगा तो बन जाएगा साइन ए, वही साइन इधर आके इनवर्स होता है, ठीक है। अब बोलिए साइन बराबर क्या, साइन ए बराबर लंब और बटे कर्ण, आधार निकालिएगा चार, यहां से आप बेझिझक कॉस ए निकाल सकते हैं। कॉस ए बराबर आधार बटे कर्ण यानी चार बटे पांच। अब ये देखिए सर, इसको हम कह रहे हैं बी, तो देखिए साइन इनवर्स पांच बटा तेरह, इसको कह रहे हैं बी। अब यहां ध्यान दीजिएगा, साइन इनवर्स पांच बटा तेरह को बी कह रहे हैं, तो ये पांच बटा तेरह क्या होगा, साइन इनवर्स उस पार जाके हो जाएगा साइन बी। अब बोलिए ये क्या है, ये लंब है, ये क्या है, तो सर ये कर्ण है। तब तो हम यही कहना चाहेंगे कि यहां अगर आधार निकालेंगे तो बारह, तब तो कॉस बी का मान क्या होगा, आधार बटे कर्ण यानी कि बारह बटे तेरह। अब आप क्या करिए, वही सम्मान इसमें डाल दीजिए। कॉस ए है चार बटे पांच, कॉस बी कितना बारह बटे तेरह, साइन ए कितना, साइन ए हो गया, साइन ए देखिए तीन बटे पांच, और साइन बी वहां कितना पांच बटे अड़तालीस में पंद्रह गया तैतीस, और तैतीस बटे हो गया होगा। हेलो, हो गया सर, चलिए धन्यवाद। अगर बना लेंगे तो बताइएगा। हो गया, चलिए आइए आप सुनिए सर, ये अलग क्वेश्चन है, ये भी अलग है, ये भी अलग है, लेकिन ये वही क्वेश्चन है। अब ये वही क्वेश्चन है, आपको बस एक काम करना है। बोलिए वो क्या? आपको इतना प्लस इतना का मान पूछा है ना, आप मेरी ओर से इसमें एक कॉस लगा लीजिए। अब मेरी ओर मतलब ये था क्वेश्चन में रहेगा नहीं, आपको कॉस लगा लेना है, अब बाद में इसको हटाना है। तो आप देखिए, अगर मैं इसको ए कह दूं, अगर इसको मैं बी कह दूं, तो रियल रियल तो ये हो गया कि हमसे ए और बी का मान पूछा जा रहा है, इसका मान पूछा जा रहा है, लेकिन हम उस ए और बी को किसमें कन्वर्ट कर दिए हैं, उसके साथ कॉस लगा दिए हैं। यानी दोस्त मेरे, हम यहाँ ध्यान दो, कॉस ए प्लस बी का मान निकाल लेंगे, जो आएगा ना तो एक कॉस को उस पार भेज देंगे, जाके इन्वर्स बन जाएगा। तो है देखिए, इसको थोड़ा साइड करिए, बोलिए कॉस ए प्लस बी बराबर कॉस ए कॉस बी अब minus minus sine A sine B. देख रहे हैं? अब मुझे ये बताइए, आपने ए जिसको कहा है तो कॉस बराबर क्या होता है? कॉस बराबर आधार बटे कर्ण, आधार और बटे कर्ण, ठीक है। अगर मैं यहां से, अगर मैं यहां से लंब निकालना चाहूं, आधार चार कर्ण पांच लंब तीन हो जाएगा, तब तो कोई दिक्कत किसी को है नहीं है। लेकिन मैं, मुझे लगता है कि मज़ा नहीं आया होगा। मज़ा आने के लिए ऐसे काम करना पड़ेगा। सर हमने कॉस इनवर्स चार बटे पाँच को ए कहा है, तब तो चार बटे पाँच बराबर क्या हो जाएगा, कॉस ए। फिर देखिए हमने कॉस इनवर्स बारह बटा तेरह को बी कहा है, तब तो बारह बटा तेरह बराबर क्या होगा, कॉस बी हो जाएगा। अब आज आप ये देखिए, ये हमारे पास आधार है और ये हमारे पास कर्ण है। अगर हम लंब निकालेंगे तो तीन हो जाएगा, तब तो यहाँ से अगर हम साइन ए निकालने चले जाएं तो लंब बटे कर्ण यानी तीन बटे पाँच। ये देखिए, ये अपना आधार है और ये अपना कर्ण है। अगर यहाँ लंब निकालेंगे तो पाँच आएगा। यहाँ से अगर साइन बी निकालने चले गए तो लंब बटा क्या हो जाएगा, कर्ण। आप यही चीज इसमें रख दीजिए। आप जैसे ही यही चीज रखिएगा तो कॉस ए का मान चार बटे पाँच, कॉस बी का मान बारह बटे तेरह, साइन ए का मान तीन बटे पाँच, साइन बी का मान पाँच बटे तेरह। फिर वही बात, अड़तालीस में से पंद्रह गया तैंतीस बटे पैंसठ। आप ध्यान दीजिए, कॉस ए प्लस बी का मान ये आया है, हमें तो ए प्लस बी चाहिए, तो कॉस उधर जाके बनेगा कॉस इनवर्स, ये तैंतीस बटे पैंसठ। यही ए है जिस, यही ए है जो कॉस इनवर्स चार बटे पाँच है, और यही बी है जो कॉस इनवर्स बारह बटे तेरह है। देख रहे हैं, इसी का मान पूछ रहा था जो हम निकाल लिए। समझ में आया कि नहीं आया? हैं? वो कॉस हम अपनी ओर से लगाए थे इसलिए उसको उस पार फिर से फेंक दिए। हाँ, ऑप्शन में कॉस रहबे करेगा। अगर कॉस पहले से लगा हुआ है तब तो ऑप्शन में वैल्यू रहेगा तैतीस बटा पैंसठ, और नहीं अगर कॉस शुरू में नहीं लगा हुआ है तो फिर इन कॉस के रूप में ऑप्शन रहेगा। आप बिल्कुल सही बोल रहे हैं कि हम ऑप्शन देख के ही कॉस लगाए हैं, ठीक है। क्या हुआ? इतना टेंशन का है, नहीं बुझा रहा है? हैं? हम्म? देखिए बोतल में पानी होगा, तो एक बोतल पानी बढ़ाइए नु वाला, रुकिए हम बोतल देते हैं।
आप लोग सोच रहे होंगे कल परसों हम इतना परेशान क्यों इन दिनों रहते हैं। अरे हम जिसने सीधा साधा, हमारा स्टाफो सब उसने सीधा साधा है। हमारा सब स्टाफ को बरगला के भाग गया सब। हाँ, कोई कुछ का ऑप्शन दे दिया, कोई कुछों को ऑफर दे दिया, सब मैंने उन्हें कर दिया। <laughs> तो इधर उधर कर दिया, तो फिर उस, उसको लगा अमरजीत सर विचलित तो होंगे। अब वाकई बात सही है, जिस पौधा को हम अगर बनाएंगे, अगर पौधा को अगर डिस्टर्ब करेगा दिक्कत तो होगा, लेकिन क्या फायदा उससे। जो आदमी एक पौधा बना सकता है वो दूसरा भी बना सकता है, है ना। और जरूरत करने, जरूरत के अनुसार सृजन कर भी सकता है और जरूरत के अनुसार मामला को चेंज भी कर सकता है। लेकिन दिक्कत यही है कि बनाने वाला इंसान कभी भी बनाए हुई चीज़ को बर्बाद नहीं करना चाहता है, इसलिए हम छोड़ दिया, जाओ। जिंदगी है, स्वतंत्र रूप से जियो। लेकिन हमारे जीवन में एक ही प्रॉब्लम है, हमारे साथ हलाला नहीं होता है। हलाला समझते हैं ना? अरे हलाला क्या है? हलाला का मतलब बेवफा, मतलब ब्रेकअप के बाद फिर से पैचअप, उसको हलाला बोलते हैं। हमारे साथ ब्रेकअप के बाद पैचअप नहीं होता है, जिंदगी में कई बार ब्रेकअप होता है। हम्म, सीखा है देना, ये आप बिल्कुल सही कहते हैं, लेकिन वो लेना नहीं जानता है, ये गलत फहमी में नहीं रहना चाहिए, है ना। लेकिन वो लेगा नहीं। हम्म, चलिए सर ध्यान दें, ए, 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 यहाँ देखिए सेम क्वेश्चन है, मारिएगा इसमें फिर कॉस लगा दीजिएगा, आ कॉस लगा के इसको ए और इसको बी मान दीजिएगा, जैसे पिछला क्वेश्चन बनाए हो ऐसे बना डालिएगा। यस और नो? नेक्स्ट, हाँ अब आइए, अब ये देखिए sine inverse pi by five x by five sine inverse five by four बराबर पाई बाई टू, तो बताइए एक्स का मान क्या होगा। अब आप इसको देख रहे होंगे, सोच रहे होंगे कि क्या किया जाए, कैसे इसको बनाया जाए, आखिर क्या होगा इसका हश्र। देखिए पहले तो आप इसको ऐसे समझिए, इधर साइन है, इधर कॉसेक बराबर पाई बाय टू है, पर लगता है कुछ मामला गड़बड़ है। एक मिनट रुकिए तो, कॉसेक पर मुझे कुछ शक लग रहा है। ठीक है, वैल्यू मुझे लगा कि यहाँ पर कॉस है, क्योंकि कॉस नहीं होगा तो वजूद बनेगा नहीं, लेकिन चूंकि वहाँ वेरिएबल नहीं है तो वेरिएबल नहीं है तो हम अपने अनुसार इसको कॉस में कन्वर्ट कर सकते हैं। देखिए कैसे, जैसे मेरे दोस्त ये जो हमारा मान है ना, ये मान, इस मान को हम जिस रूप में कन्वर्ट करना चाहें कर सकते हैं। देखिए कैसे, कॉसेक इनवर्स पाँच बटे चार, आपको पता है अगर हम इसको ए मान लेते हैं तो पाँच बटे चार बराबर क्या हो जाएगा, कॉसेक ए हो जाएगा। ये हमारा कर्ण हो जाएगा और ये हमारा आधार हो जाएगा, सॉरी लंब हो जाएगा। अगर यहां से आधार निकालेंगे तो तीन, हमें चाहिए कॉस, तो कॉस ए निकाल लीजिए। कॉस ए बराबर आधार बटे कर्ण। अगर आपको ए का मान निकालना है तो ये चल जाएगा उस पर क्या, कॉस इनवर्स तीन बटे पाँच। यानी ए अगर कॉसेक के रूप में रहे तो मान ये होगा, ए अगर कॉस के रूप में रहे तो मान ये होगा। मैं तो कहूंगा मेरे दोस्त इतना समय भी मत गंवाना, प्लीज यहां देखो, इतना समय मत गवाओ, सीधे ऐसे कहो, मेरी भाषा में समझो। कॉसेक को अगर कॉस लिखना है तो यहां देखो, कॉसेक के लिए कर्ण होता है और ये मेरे मित्र लंब होता है, ठीक है। अगर यहां आधार निकालने जाओगे तो तीन, तो कॉस का फॉर्मूला क्या होता है, आधार बटे कर्ण, तो हो जाएगा आधार बटे कर्ण। देख लिए, डायरेक्ट वही चेंज कर दी, इधर देखे भी नहीं। अब बराबर ये हो जाएगा पाई बाय टू। अब मैं आपसे कहूंगा sine inverse x by five बराबर पाई बाय टू, अगर इसको उस पार ले जाएंगे तो कॉस इनवर्स तीन बटे पाँच।
अब आप टेंशन में होंगे, pi by two minus cos inverse तीन बटा पाँच क्या होगा, सुन लीजिए। नब्बे माइनस कॉस, अरे कॉस नब्बे माइनस थीटा साइन थीटा होता है ना, उसी प्रकार नब्बे माइनस कॉस इनवर्स बराबर साइन इनवर्स होता है। आप यहाँ पर डायरेक्ट लिख सकते हो कि sine inverse x by five आई हो जाएगा साइन इनवर्स तीन बटे पाँच। दोनों तरफ से साइन छोड़ दीजिए, एक्स बटे पाँच बराबर इधर तीन बटे पाँच, पाँच से पाँच कट गया, एक्स का मान तीन हो गया। आए बहुत लंबा चला जाएगा। हम आपको एक छोटी बात वो दिखा देते हैं कि वो कैसे हुआ है। इसके बदले जो हम लिख दिए ना ये साइन वाला, ये कैसे लिखे हैं वो हम आपको बता देते हैं। ये देखिए, कभी भी ऐसा हो pi by two minus cos inverse x, याद रखिएगा ये साइन इनवर्स एक्स है। Pi by two minus sine inverse x, ये कॉस इनवर्स एक्स है। Pi by two minus tan inverse x cot inverse x है। Pi by two minus cot inverse x, ये टेन इनवर्स एक्स है। Pi by two minus sec inverse x, ये कॉसेक इनवर्स एक्स है। अब pi by two minus cosec inverse x, ये बनेगा सेक इनवर्स एक्स। कैसे बनेगा वो मैं दिखाता हूँ। यहाँ देखिए, पाई बाय टू अब माइनस कॉस इनवर्स एक्स है ना, आप इसको कुछ मान लीजिए। देखिए तो हम इसको मान लेते हैं y, y बराबर इतना। अब ये बताइए अगर ऐसा है कि कॉस इस पार आएगा तो कॉस इनवर्स एक्स और y उस पार जाएगा तो pi by two minus y. इधर से x बराबर लिखेंगे, कॉस उस पार जा करके हाँ pi by two minus y. अब तो फॉर्मूला लगा ही सकते हैं, कॉस नब्बे माइनस थीटा साइन थीटा। अब आप ही बताइए तो y बराबर साइन इस पार आके क्या होगा, साइन इनवर्स। क्या गलत बोल दिए, y को जब हम ये माने हैं तो y का मान क्या आ गया है, साइन इनवर्स एक्स आ गया, तो y को माने थे ये तो रिजल्ट आ गया साइन इनवर्स एक्स। इसलिए हम कहते हैं कि इसको इस तरह से याद रखना, pi by two minus sine inverse x बराबर कॉस इनवर्स एक्स होगा। ठीक है, अरे त्रिकोणमिति में पढ़े होंगे ना सर, हम Patna same way hungry sir, room मिलेगा किड सर?
मतलब कृष्णा शर्मा सर मैं आ, मैं पटना शाम वे हंगरी, मतलब कुछ अजीब लिख रहा है। आइए ऑफिस आइए, क्या समस्या है ऑफिस आइए, रहेंगे, आइएगा ऑफिस, क्या प्रॉब्लम है बताइए। ऐसा कैसे हो सकता? एक लड़का तीन दिन से स्टेशन पे रहता था, समझ गए, आ, किसी तरह से स्टेशन पर तीन दिन रह रहा था और स्टेशन पर से ही क्लास करने आता था, स्टेशन पे जाके सो जाता था। हम लोग को पता चला कि ऐसा ऐसा बात है, लड़का को बुलाएं, तब उसको रूम शिफ्ट करवाएं कि जाइए रूम में रहिए। सर कोरोना माता पिता बहुत बड़े बड़े आदमी को तोड़ दिया, बहुत बड़े बड़े आदमी बर्बाद, जब इकोनॉमिकली बर्बाद कर दिया ना तो फाइनेंशियली प्रॉब्लम हो गया। आप इस स्थिति में क्या हो रहा है कि कुछ बच्चे आ रहे हैं पटना तो कुछ अजीब तरीके से उनके साथ हो जा रहा है, तो हम लोग भी परेशान हो जाते हैं, भाई ऐसे कैसे हो जाएगा और ऐसा क्यों हो जाएगा किसी के साथ में। हो गया होगा, हो गया ना, चलिए धन्यवाद, बढ़िए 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 बढ़िए, ओके। अब सर ये एक सवाल है जिसको आप कोशिश करिएगा बनाने का, और रुकिए ना हम बताते हैं जी, उतना काहे टेंशन ले रहे हैं। यहाँ देखिए साइन इनवर्स एक बटे पाँच आ प्लस कॉस इनवर्स एक्स। अब मैं कहूँगा कि इस साइन को उस पार ले जाओ तो उधर जाके बन जाएगा साइन इनवर्स वन, ठीक है। अब ये देखिए साइन इनवर्स एक बटे पाँच आ प्लस कॉस इनवर्स एक्स बराबर ये क्या बनेगा जी, ये बनेगा साइन इनवर्स साइन में कितने डिग्री का मान, 90 डिग्री का मान। अब ध्यान दीजिए, ये हो गया साइन इनवर्स एक बटे पाँच और प्लस ये हो गया cos inverse x, sine inverse sine theta, sine से साइन गया तो बच गया थीटा। अब यहाँ देखिए कॉस इनवर्स एक्स को ऐसे ही रहने दीजिए, पाई बाई टू, और sine inverse one by five को उस पार ले जाइए, तो कॉस इनवर्स एक्स बराबर नब्बे माइनस साइन इनवर्स, अरे नब्बे minus sine inverse one by five क्या बनेगा, कॉस इनवर्स वन बाई फाइव। दोनों तरफ से कॉस इनवर्स छोड़ दीजिए तो एक्स का मान वन बाई फाइव। लगता है बीस इक्कीस क्वेश्चन था क्या इनवर्स ट्रिग्नोमेट्री से? हो गया, आगे बढ़े, बस ये खत्म हो रहा है। हम्म, यही है प्रीवियस क्वेश्चन, यही आया था आपके एग्जाम में। अब आप ये बताइए, इसको तो चुटकी में सॉल्व कर लीजिएगा, ठीक है। कॉस इनवर्स कॉस में कितने डिग्री का मान, 45 डिग्री का मान, plus sec inverse minus theta, ये हो जाएगा pi minus sec inverse theta. Cos inverse cos theta plus pi minus, ये सेक में कितने डिग्री का मान, ये सेक में 45 डिग्री का मान। Cos inverse cos theta theta बनेगा, इतना बार काहे लिख दिए, cos inverse cos theta theta बनेगा, तो ये हो गया थीटा और प्लस पाई और minus sec inverse sec theta, ये भी थीटा बनेगा, इससे ही कट गया, आंसर पाई। यह है 2021 सीबीटी वन का क्वेश्चन।
बोलिए, आपको लगता है अभी से छूटेगा? नहीं छूटेगा सर, अब गर्दा उड़ जाएगा। अब पीछे कहिएगा दो क्वेश्चन छोड़ के तुम आगे बढ़े हो, हमको याद है अच्छी तरह से, आप घबराइए नहीं। फॉर्मूला पर है क्वेश्चन, उतना क्या टेंशन लेना। बने ये अंतिम क्वेश्चन है, ये भी प्रीवियस ईयर है। देखिए आप तो ये पढ़े हैं कि sine inverse sine, sine sine inverse theta बराबर theta, cos cos inverse theta बराबर थीटा। यहां अगर साइन है तो यहां भी साइन बनाइए, ठीक है। तो ये देखिए ये तो कॉस है, कॉस होता है आधार बटे कर्ण, हैं, लंब निकालेंगे तो चार, टेन क्या होता है लंब बटे आधार, कर्ण निकालेंगे तो तेरह। अब ये देखिए ये अपने पास हो गया साइन, और ये क्या होगा, हाँ तो ये हो जाएगा साइन इनवर्स, साइन बराबर लंब बटे कर्ण, तो चार बटे पाँच प्लस ये कॉस, अंदर भी लिखना चाहते हैं कॉस इनवर्स, तो कॉस बराबर क्या होता है आधार बटे कर्ण, यानी बारह बटे तेरह। साइन से साइन गया चार बटे पाँच, कॉस से कॉस गया बारह बटे तेरह, एलसीएम लेंगे पैंसठ, बावन प्लस अड़तालीस, एक सौ बटे में पैंसठ। की जोड़ घटा में गलती हो गया, ठीक है। कृष्णा शर्मा आप हाफिज आइए, क्या समस्या है? अगर मेरे से समाधान होने वाला होगा तो हम समाधान करेंगे। हो गया?
जल्दी बोलिए। चलिए थैंक यू। अब बैक आइए, ये क्वेश्चन बोल रहे हैं ना, एगो बताता हूं बाकी बनाइएगा। सुनिए, इसका हम बोले ना कि इनवर्स ट्रिग्नोमेट्री का अपना ज्ञान गुरुकुल ऑफिशियल टेलीग्राम चैनल पर इसका एक प्रॉपर्टीज का पीडीएफ है, पीडीएफ निकालिएगा तो वहां आप देखिएगा कि टेन इनवर्स एक्स और प्लस टेन इनवर्स वाई बराबर एक कंसेप्ट बताए हैं, tan inverse x plus Y बटा वन माइनस एक्स वाई। क्या दिक्कत है, क्या दिक्कत है? ये एक्स है, ये वाई है, बैठा नहीं सकते हैं, बनाइएगा, ठीक है, खत्म हो गया। सर पटना में रूम मिलेगा कि नहीं गुरुजी? टाइप करने से, टाइप करना कुछ था, टाइप कर दिए कुछ। अच्छा ये बात है, पटना में रूम काहे न मिलेगा जी, पूरा लॉजिक खाली है, ध्यान दो। <laughs> कहीं ना कहीं तो रूम मिल ही जाएगा। अब नया नया लड़का आ रहा है तो रूम हो रहा है। क्या कीजिएगा, इन दोनों का ऑपरेशन करिएगा, जो आएगा उनके साथ इसका ऑपरेशन करिएगा। अब सर यहां पर देख रहे हैं, यहां प्लस है और यहां माइनस है, हाँ तो फिर माइनस वाला फॉर्मूला लगा दीजिएगा, उस पर प्रॉपर्टीज लिखा हुआ है, इससे आपका कहानी सॉल्व हो जाएगा, आपको कोई दिक्कत अब नहीं होगा। अब आइए, क्लियर है क्या? अब देते हैं आधा घंटा में इसको भी लपेट देते हैं। सर ये लपेटने वाला चीज नहीं है, इसको समझने वाला चीज है। देखिए, यदि समुद्री तल से 180 मीटर की ऊंचाई पर स्थित एक अन्वेषण टावर के ऊपरी भाग से एक गार्ड शत्रु बोट को 90 डिग्री के अवनमन कोण पर देखता है। अवनमन और उन्नयन कोण सेम होता है, ठीक है। ये देखिए, ये एक सौ अस्सी, 180 मीटर की ऊंचाई पर से एक समुद्री बोट को देखा गया। देखने वाले ने जब इसको देखा, अवनमन बना है कितना है, 60 डिग्री, 60 डिग्री।
तो 60 डिग्री पर अवनमन देखा है तो आ भले ही देखने वाला यहाँ पर है, कोण रियल में बनेगा यहाँ पर, लेकिन एकांतर कोण से ये हो जाएगा बराबर। ये मेरे मित्र क्या है, शत्रु बोर्ड से टावर की दूरी है। तो हमसे पूछा भी है कि शत्रु बोट की दूरी टावर से कितना होगा, तो घबराना क्या है। यहाँ देखिए 60 डिग्री के लिए लंब कितने, रूट थ्री और आधार वन, तो यही रूट थ्री का मान 180 है, तो एक का मान क्या होगा, तो रूट थ्री बराबर एक सौ अस्सी, तो एक बराबर होगा साठ रूट थ्री, ये कितना बन जाएगा साठ रूट थ्री, आराम से आंसर आ जाएगा। मैं किसी को नहीं जानता पटना में। अरे ठीक है, पटना में किसी को नहीं जानते हैं, आप आइए तो सही, हमको जानते हैं ना। जब हम पटना आए थे ना, मी-, मीठापुर में जब उतरे थे तो हमें पटना में कोई नहीं जानता था, मुझे भी नहीं पता था कि मुझे रहना कहाँ है। मैं जिद पे आ गया था पटना, क्योंकि मुझे बोला गया था कि तुम्हारी औकात है पटना जाने की, बस इसी गुस्सा में हम पटना आ गया था। और जान लीजिए सर, मीठापुर में जब दो घंटा में बैठा ये सोचने के लिए कि अब कहाँ रहा जाए, एक तो कंक्लूजन था ही, हालांकि उस समय इंटरमीडिएट किया था, कुछ उतना दिमाग उमाग भी था नहीं कि कैसे कहाँ क्या किया जाएगा, लेकिन हाँ स्टेशन पे तो रहना था ही, लेकिन उसके बाद कहीं ना कहीं से सूत्रों से पता चला कि कोई रिलेटिव यहाँ रहते हैं। अब सूत्रों से पता चला, वही सूत्र इधर बताया, वही सूत्र उधर बताया, रात भर का ठहराव मिल गया। रात भर ठहरने के बाद दिन में घूम घूम के रूम खोजा। उस समय रूम कहाँ मिलता था, रूम उतना था भी नहीं। देखो सर, अरुण शर्मा लॉज है उधर चौधरी टोला तरफ, पत्थर मस्जिद तरफ, घूमते घूमते एगो रूम मिला नीचे में, एकदम कचरा वाला, कचरा के बगल में, ठीक है। आ तब रूम लिया, आ तब वहाँ पे रहा। सब साथ हो जाता है सर, जहाँ चाह वहाँ राह बढ़िए। और ऐसे भी हाँ, अभी जैसे राजनीतिक माहौल है उस समय रहता तो हम फायदा भी ले लेता, उस समय राजनीतिक माहौल था नहीं। अभी देखता नहीं है, अपना अपना चेहरा चमकाने के लिए सब कुछो कुछो करता है। चलिए ठीक है, कोई अपना चेहरा चमकाए, कोई गरीब का भला तो हो जाता है। हाँ, तो उसमें हम भी भला कर लेता अपना। <laughs> चलिए खैर छोड़िए।
हमारे जमाने में, आपके जमाने में तो देखते हैं खाना वाना लोग खिला देता है, हमारे जमाने में ऐसा कुछ नहीं था। जिधर आप बाजार समिति में रहते हैं हेते का पानी था, डूबा पानी, आदमी डूब जाएगा। वो सिंघारा समझते हैं पानी वाला, वही सिंघारा इधर उपजता था। आई कल परसों गए हैं, अरे थ्री के पूरा एकदम घरे पर घर बना हुआ है। वाह क्या बात है, लड़का रह रहा है जिधर नौक नहीं दिल जाता था, उधर लड़का मजे से रह रहा है, कहे कि जगह जन्नत हो गया। आइए समझिए, अरे आओ ना देखो ना क्या सोचने लगे भाई, मेरी उम्र का अंदाजा लगाने लगा क्या? अच्छी बात है, अठासी में मैट्रिक किया हूं, ध्यान दो। एक खंभे की परछाई की लंबाई ऊंचाई के बराबर है, तो सूर्य का उन्नयन कोण क्या होगा? ये रहा खंभे की लंबाई, ये रहा उसका शैडो, है दोनों इक्वल। सर लंब आधार इक्वल तभी होता है जब कोण कितने डिग्री बनेंगे? पैंतालीस। पैंतालीस यानी पाई बाई फोर। नेक्स्ट आगे बढ़िए, अगला सवाल ये रहा। एक बिजली का खंभा तूफान की वजह से जमीन से कुछ ऊंचाई पर झुक जाता है। इसकी ऊपरी भाग जमीन के अधोभाग से आठ रूट थ्री मीटर की दूरी पर जमीन को छूता है और जमीन के साथ तीस डिग्री का कोण बनाता है। खंभे की ऊंचाई क्या होगा? देखो बिजली का ये खंभा है, बिजली का ये खंभा है, तूफान में कहीं से टूट गया, आ टूटा हुआ हिस्सा, ए आ टूटा हुआ हिस्सा इस कदर जमीन पर झुका कि वो जमीन को छूने लगा। जहां वो जमीन को छूता है वो वृक्ष की जड़ से आठ रूट थ्री मीटर की दूरी पर है, और ये कोण कितने डिग्री हैं? और यहाँ पर कोण है थर्टी डिग्री। अब आप बताइए सर, तीस डिग्री के लिए लंब कितने? वन, आधार कितने? रूट थ्री, और कर्ण कितने? दो। तो कर्ण अगर दो हो गया तो मैं पूछता हूं जो झुका है वही ना टूटा था, जो झुका वही तो टूटा था। तो बोलिए रूट थ्री का मान आठ रूट थ्री, एक का मान आठ, और जब एक का मान आठ, कहा वृक्ष की संपूर्ण ऊंचाई दो और एक तीन, और तीन रेशियो का मान क्या होगा? तो जब एक का मान आठ तो तीन रेशियो का मान चौबीस मीटर, यही हुआ संपूर्ण ऊंचाई।
यही हुआ संपूर्ण ऊंचाई। आइए आगे बढ़िए, आगे बढ़ा जाए। ओके नेक्स्ट हो गया, चलिए बढ़िए। आप सर इस क्वेश्चन पे आइए। एक पतंग धरती के एक बिंदु से, एक पतंग और धरती के एक बिंदु से डोरी की लंबाई पचासी मीटर है। अगर डोरी जमीन से थीटा कोण बनाती इस प्रकार कि थीटा बराबर पंद्रह बट्टा आठ है तो पतंग की ऊंचाई क्या होगा? ये देखिए, ये रहा अपना पतंग की ऊंचाई। मेरे मित्र ध्यान दो, ये है पतंग की ऊंचाई। ओके, सुनिएगा सुनिएगा, ऐसे मजा नहीं आएगा। अरे पतंग को कभी उड़ाए हैं भाई? जरूर उड़ाए होंगे। पतंग इस कदर उड़ता है ना, कहा जमीन के एक बिंदु से पतंग के धागे की लंबाई पचासी मीटर है। ये धागा जमीन के साथ थीटा कोण ऐसा बना रहा है कि इस थीटा को, थीटा कोण ऐसा बनाता है कि टेन थीटा बराबर, हिंदी में गलत लिखा हुआ है, कि टेन थीटा बराबर हाँ पंद्रह बटे आठ। तो बताइए इस पतंग की ऊंचाई, ऊंचाई बोलेगा ना तो राजमिस्त्री को देखे हैं, जहां से ऊंचाई निकालने कहता है वो जैसे साहुल गिरा देता है। आप भी साहुल गिरा दीजिए, ठीक है, यही ऊंचाई चाहिए। तो बोलिए सर, इस कोण के लिए लंब कितना? पंद्रह, आधार कितना? आठ, तो कर्ण कितना? सत्रह। तो लंब पंद्रह, आधार अठारह, तो कर्ण कितना? सत्रह। सत्रह का मान पचासी, एक बराबर पाँच, तो पंद्रह बराबर कितना? पंद्रह पचे पचहत्तर। तुरंत पहुंचा देते हैं। चलिए बोलिए, रेडी हैं? अब इस क्वेश्चन पे आइए।
एक मीनार पर एक ध्वजदंड खड़ा है, मीनार के जड़ से 60 मीटर की दूरी पर एक बिंदु से ध्वजदंड के जड़ और शिखर के उन्नयन कोण 30 और 60 हैं, ध्वजदंड की ऊंचाई क्या होगा? देखिए जरा सा, ये रहा मीनार और ये है मीनार का जड़। मीनार के जड़ से 60 मीटर की दूरी पर, मीनार की जड़ से 60 मीटर की दूरी पर कहीं एक बिंदु है। कहा सुन लीजिए, ये है एक मीनार और मीनार के शीर्ष पर एक ध्वजदंड खड़ी है। ये मीनार के जड़ से 60 मीटर की दूरी पर ध्वजदंड के जड़ और ध्वजदंड के शिखर का उन्नयन कोण 30 डिग्री और 60 डिग्री है। बताइए ध्वजदंड की ऊंचाई क्या होगा? ध्वजदंड की ऊंचाई क्या होगा? इसकी ऊंचाई क्या होगा? सोचिए। 30 डिग्री के लिए लंब कितने? 1, आधार कितने? रूट थ्री। फिर देखिए 60 डिग्री के लिए लंब कितने? रूट थ्री, और मेरे दोस्त ये आधार कितने? 1। अब मेरा सवाल यह है कि 30 डिग्री के लिए आधार रूट थ्री हुआ और 60 डिग्री के लिए आधार 1 हुआ, ये कैसे होगा? अरे कॉमन साइड का मान तो सेम होना चाहिए। अगर कॉमन साइड का मान सेम नहीं है तो सेम करिए, ये रूट थ्री है इसे भी रूट थ्री बनाइए, इसके लिए रूट थ्री से गुना तो इसमें भी क्या करना होगा? रूट थ्री से गुना। रूट थ्री गुना रूट थ्री पूरा तीन हो गया, पूरा तीन में अगर ये वन तो ये क्या होगा? दो हो जाएगा। बोलिए रूट थ्री का मान कितना? रूट थ्री का मान अगर साठ है तो एक का मान होगा बीस रूट थ्री। आपको चाहिए ध्वजदंड की ऊंचाई जो दो रेशियो है, एक का मान बीस रूट थ्री तो दो का मान चालीस रूट थ्री, यही आंसर होगा। कहां कुछ दिक्कत है? यह है, यह है मीनार, अब मीनार के ऊपर में वो झंडा है, झंडा हो गया। कहा मीनार के जड़ से साठ मीटर की दूरी पर एगो बिंदु है, जिस बिंदु पर इस झंडा के जड़ का कोण और झंडा के शिखर का कोण तीस डिग्री और साठ डिग्री है। क्लियर है क्या? आगे बढ़िए। हाइट एंड डिस्टेंस क्या गो?
हाइट एंड डिस्टेंस का अट्ठाईस सवाल है। चलिए ध्यान दीजिए, क्या करें सर, हर वैरायटी जगह वो लेना पड़ गया। चलिए नेक्स्ट हुआ, ठीक। पाँच मिनट ब्रेक देते हैं सर, पाँच मिनट ब्रेक देते हैं, आप लोग थोड़ा मूड उड फ्रेश करिए, क्या कि क्लास चला है कुछ देर, डेढ़ घंटा चला है, तो पाँच मिनट ब्रेक देते हैं, पाँच मिनट बाद फिर क्लास होगा। ऑनलाइन में क्लास बंद नहीं कर रहे हैं, बस पाँच मिनट सात मिनट रुकेंगे और क्लास चलेगा, लाइव ही रहेगा।